हलो दोस्तों मैं उत्तम के बाट किसी सायर ने बहुत सुन्दर सी बात कही थी कि सोचने से कहां मिलते हैं तमनाओं के सहर कि सोचने से कहां मिलते हैं तमनाओं के सहर चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए अगर आप सोचते रह जाएंगे कि मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये करूँगा, मैं ये करके दिखाऊंगा अगर आप उस पर action नहीं लेते हैं, अगर आप सोच रहे हैं, तो आप कभी भी अपने मंजिल पर नहीं पा सकते हैं एक बात ध्यान रखिएगा, कि सोचने से कहां मिलते हैं तमन्नाओं के सहर, चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए, अगर आपकी कोई मंजिल है, कोई लक्ष है, कोई दिसा है, कोई सपने हैं, तो उन सपनों को, उन लक्ष को, उन दिसा को आगे बढ़ते रहिए, चलत लगती है, और जो भी बाधाय होती है, वो आपके सामने टकराती हैं, और आप उन से लड़ते हैं, जब लड़ते लड़ते, आप उन पर विजई होते हैं, तो आपके सपने, आपकी मंजिल बहुत करीब होती है, इसलिए, संघर्स की राये पे जो बीर चलता है, वही तिहा अंसार को बदलता है एक दिन आप अपने जीवन को सपनों को मा के सपनों को अपने सपनों को सब को एक सपना दिशा दिखाओगे एक इतिहास बदल दोगे जो सोचोगे वो करकी दिखाओगे बस आपको मुसीवितों से लड़ना पड़ेगा कि संघर्ष के राय में जो बीर चलता है वही इतिहास बदलता है जिसने अंधेरों में जंग जीती हो जिसने अंधेरों में जंग जीती हो सूर बनकर वही निकलता है सूर बनकर वही निकलता है मतलब जब आप अंधेरों से लड़ते हो कहते हैं ना बहुत हमारे पुराने लोग कहा करते थे कि आज दुख है तो कल सुख आएगा इसी प्रकार हमारे जीवन में है आज अंधेला है तो कल रोसनी सुवेरा सुवेर आएगी इसलिए जो अंधेरों से लड़ता है वही सूर बनकर निकलता है आपको जब आप सपने के ओर बढ़ोगे तो आपके पास बहुत सारी मुसीवतें आएगे कभी लोग, कभी समाज, कभी आपके ये वो ताम जहाम बहुत से लोग आएगे इसलिए आपको लड़ना है क्योंकि मंजिल आपकी है, सपने आपके है सोच आपकी है, तिसा आपकी है आपको इसलिए लड़ना है तभी आप एक सूरज की तरह जगमगाओगे अपने परिवार का, अपने समाज का खुद का एक अच्छा नाम रोसन करोगे अपने सक्सिस का, कहानी का बहुत बहुत धन्नवाद